पिछले सत्तर साल से इस देश में धर्मनिरपेक्षता का कोई सबसे बड़ा ठेकेदार बनता है तो वो है कांग्रेस पार्टी। नेहरू से लेकर राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा तक गांधी परिवार के हर सदस्य ने छाती ठोककर कांग्रेस को धर्मनिरपेक्षता का सबसे बड़ा रक्षक बताया है। लेकिन ये सिर्फ एक छलावा है। मुस्लिम वोट पाने के लिए कांग्रेस कुछ भी कर सकती है। मुसलमानों को भड़काने के लिए वो BJP को सांप्रदायिक पार्टी बताती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मुसलमानों का दिल जीतने के लिए वो कट्टरपंथी मुस्लिम लीग से गठबंधन भी कर लेती है। जी हां, एक बार फिर कांग्रेस ने केरल में मोहम्मद अली Jinnah की पार्टी से हाथ मिलाया है। एक बार फिर कांग्रेस का Jinnah प्रेम दुनिया के सामने आ गया है। केरल में होने वाले विधानसभा चुनावों में कांग्रेस ने मुस्लिम लीग को अपने हिस्से की छब्बीस सीटें देने का फैसला किया है। खास बात है कि पिछले लोकसभा चुनावों में राहुल गांधी मुस्लिम लीग के समर्थन के बदौलत Wayanad से सांसद बने थे। लिहाजा इस बार कांग्रेस ने पिछली बार की तुलना में मुस्लिम लीग को तीन सीटें ज्यादा दी हैं। अगर आपको लगता है कि केरल की Indian Union Muslim League का Jinnah की मुस्लिम लीग से कोई संबंध नहीं है तो आप गलत हैं। केरल की मुस्लिम लीग का जन्म Jinnah की मुस्लिम लीग की कोख से ही हुआ है। आज़ादी के बाद Jinnah के चेलों ने ही केरल के मुस्लिम लीग को पाला पोसा और उसे खड़ा किया था। हैरत की बात है कि खुद को धर्मनिरपेक्षता का ठेकेदार बताने वालों ने आज तक यह सवाल नहीं उठाया कि इस देश में मुस्लिम लीग है ही क्यों। लेकिन आज खरी बात में हम तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ Jinnah की मुस्लिम लीग और केरल की मुस्लिम लीग के संबंधों को बेनकाब करेंगे। लेकिन उसके पहले आपके लिए यह जानना जरूरी है कि कांग्रेस बार-बार केरल में Jinnah की इस मुस्लिम लीग से हाथ क्यों मिलाती है। दरअसल इसके पीछे है मुस्लिम वोट बैंक। आंकड़ों के मुताबिक केरल में सत्ताईस फीसदी मुस्लिम वोटर हैं। दो हज़ार सोलह में मुस्लिम लीग ने तेईस सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिनमें से अठारह सीटें वो जीती थी। वहीं राज्य की एक सौ चालीस विधानसभा सीटों में से चालीस सीटों पर मुस्लिम मतदाताओं का बहुत ज्यादा असर है, जबकि उत्तरी केरल यानी मालाबार के इलाके में ज्यादातर सीटों पर मुस्लिम मतदाता पचास प्रतिशत के आसपास हैं। तो आइए अब बात करते हैं कि कांग्रेस की सहयोगी पार्टी केरल की मुस्लिम लीग क्या है, Jinnah की मुस्लिम लीग से इसका क्या संबंध है। दरअसल हम उत्तर भारत के लोग जब भी मुस्लिम कट्टरपंथ की बात करते हैं तो हमारे जहन में सिर्फ यूपी, बंगाल, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का ही ख्याल आता है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि मुस्लिम कट्टरवाद की गहरी जड़ें जितनी केरल में हैं उतनी किसी और राज्य में नहीं है। आपको ये याद होना चाहिए कि केरल में सौ साल पहले मोपला मुसलमानों ने विद्रोह के नाम पर हजारों हजार हिंदुओं का नरसंहार किया था और उनका जबरन धर्म परिवर्तन करवाया था। 1920-21 में हुए इस मोपला नरसंहार के बाद केरल में इस्लामी कट्टरवाद और भी तेजी से पनपने लगा। 1940 के आसपास जब मोहम्मद अली Jinnah ने पूरे भारत में मुस्लिम लीग को ताकतवर बनाने की मुहिम चलाई तो केरल में उन्हें जबरदस्त कामयाबी मिली। Jinnah के नफरत भरे भाषणों का असर यह हुआ कि केरल के ज्यादातर मोपला मुसलमान Jinnah को अपना आदर्श मानने लगे। यहां तक कि उस दौर में पाकिस्तान के साथ-साथ एक अलग मुस्लिम बहुल मोपलिस्तान बनाने की भी मांग होने लगी थी। जैसा कि मैं आपको बार-बार बताता हूं कि पाकिस्तान बनाने में पाकिस्तान से ज्यादा भारत में रहने वाले मुसलमानों का योगदान था। यूपी, बिहार, बंगाल, असम, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के अलावा दक्षिण भारत के मुसलमानों ने भी पाकिस्तान बनाने के लिए Jinnah को जबरदस्त समर्थन दिया था और इनमें केरल के मुसलमान सबसे आगे थे। और इसका सबूत है 1945-46 में हुए केंद्रीय असेंबली यानी संविधान सभा और प्रांतीय असेंबली के हुए चुनाव। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि उस समय केरल का उत्तरी हिस्सा यानी मालाबार मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा था, जिसमें उत्तरी केरल के अलावा वर्तमान तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के कुछ हिस्से आते थे। 1945-46 के चुनावों में मद्रास प्रेसिडेंसी में 28 सीटें मुसलमानों के लिए रिजर्व की गई थी, जिन पर मुस्लिम उम्मीदवार ही खड़े हो सकते थे और इन सीटों पर वोट डालने का अधिकार भी सिर्फ मुस्लिम मतदाताओं को ही था। और मद्रास प्रेसिडेंसी की सभी 28 मुस्लिम रिजर्व सीटों पर मुस्लिम लीग जीती। वहीं संविधान सभा यानी केंद्रीय असेंबली के लिए मद्रास प्रेसिडेंसी में 3 सीटें मुस्लिमों के लिए आरक्षित की गई थी, जिनमें सभी 3 सीटें Jinnah की मुस्लिम लीग जीती। संविधान सभा में मद्रास प्रेसिडेंसी में मुस्लिम लीग के जो 3 उम्मीदवार जीते थे, उनमें 2 लोग बेहद खास थे। पहले थे केरल के मल्लापुरम इलाके से चुनाव जीतने वाले बी पोकर साहब बहादुर और दूसरे थे एम मोहम्मद इस्माइल। ये दोनों ही Jinnah के बहुत बड़े चेले थे। Jinnah इन दोनों को दक्षिण भारत में अपनी दो आंखों के समान मानते थे। अगर आपको लग रहा है कि देश का बंटवारा होने के बाद Jinnah के ये चेले Jinnah के पास पाकिस्तान चले गए होंगे तो आप गलत हैं। ये दोनों न केवल बंटवारे के बाद भारत में ही रहे, बल्कि इन्होंने एक बार फिर Jinnah की मुस्लिम लीग को भारत में फिर से जिंदा कर दिया। आज़ादी के महज 7 महीने बाद ही 10 मार्च 1948 को एम मोहम्मद इस्माइल और बी पोकर ने मुस्लिम लीग के नेताओं की एक बैठक बुलाई। मद्रास के राजाजी हॉल में हुई इस बैठक में मुस्लिम लीग के वो सभी बड़े नेता शामिल हुए जो बंटवारे के बाद पाकिस्तान नहीं गए थे और बल्कि हिंदुस्तान में ही रहकर एक बार फिर से नफरत के बीज बोने की तैयारी कर रहे थे। अपने इसी मिशन को अंजाम देने के लिए 10 मार्च 1948 को भारत में मुस्लिम लीग का फिर से गठन किया गया और इस बार इसे नाम दिया गया Indian Union Muslim League. M Muhammad Ismail इसके पहले अध्यक्ष चुने गए और उन्हें नाम दिया गया कायदे मिल्लत यानी देश के नेता। अगर आपको लग रहा है कि ये नई मुस्लिम लीग आज़ादी के बाद सुधर गई होगी तो आप गलत हैं। आज़ादी के महज 12 दिन बाद यानी 27 अगस्त 1947 को संविधान सभा की अहम बैठक में मुस्लिम लीग के बाकी सदस्यों के साथ-साथ केरल के मुस्लिम लीग के नेता बी पोकर और एम मोहम्मद इस्माइल ने पूरी बेशर्मी के साथ एक घनघोर सांप्रदायिक मांग रखी। इन दोनों की मांग थी कि पूरे देश में चुनावों में मुसलमानों के लिए अलग से रिजर्व सीटें होना चाहिए, जिसमें सिर्फ मुस्लिम उम्मीदवार ही खड़े हों और सिर्फ मुस्लिम मतदाता ही वोट डालें। केरल के मोपला मुस्लिम समाज से आने वाले बी पोकर ने उस दिन क्या कहा था, ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि आज इन्हीं पोकर साहब की पार्टी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर कांग्रेस केरल में विधानसभा चुनाव लड़ रही है। आपको जानकर यह हैरत होगी कि Jinnah के इस चेले बी पोकर का वो भाषण आज भी एनसीईआरटी की 12वीं कक्षा की इतिहास की किताब में मौजूद है और आज भी इसे हमारे बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। एनसीईआरटी की 12वीं कक्षा की इतिहास की किताब के पेज नंबर 416 पर लिखा हुआ है कि 27 अगस्त 1947 को मद्रास के बी पोकर बहादुर ने अल्पसंख्यकों के लिए पृथक निर्वाचिका यानी रिजर्व सीटें बनाए जाने के पक्ष में एक प्रभावशाली भाषण दिया। पोकर बहादुर ने कहा कि अल्पसंख्यक हर जगह होते हैं और हम उन्हें चाहकर भी नहीं निकाल सकते। हमें जरूरत एक ऐसे राजनीतिक ढांचे की है जिसके भीतर अल्पसंख्यक भी औरों के साथ सद्भाव के साथ जी सकें और समुदायों के बीच मतभेद कम से कम हो। इसके लिए जरूरी है कि राजनीतिक व्यवस्था में अल्पसंख्यकों का पूरा प्रतिनिधित्व हो। देश के शासन में मुसलमानों की एक सार्थक हिस्सेदारी सुनिश्चित करने के लिए पृथक निर्वाचिका यानी रिजर्व सीटों के अलावा और कोई रास्ता नहीं हो सकता। पोकर बहादुर को लगता था कि मुसलमानों की जरूरत को गैर मुसलमान अच्छी तरह से नहीं समझ सकते हैं और ना ही अन्य समुदायों के लोग मुसलमानों का कोई सही प्रतिनिधि चुन सकते हैं। सोचिए कितनी छोटी मानसिकता थी मुस्लिम लीग के नेता बी पोकर की, और आज इसी मुस्लिम लीग के साथ केरल में कांग्रेस विधानसभा का चुनाव लड़ रही है। और इससे भी शर्मनाक बात यह है कि ऐसे इंसान का भाषण हमारे बच्चों को स्कूल में इतिहास की किताबों में पढ़ाया जाता है। Jinnah का यह चेला बी पोकर उन्नीस सौ बावन में केरल की मल्लपुरम से तो उन्नीस सौ सत्तावन में केरल की ही मंजेरी सीट से लोकसभा का चुनाव जीता। आइए बात करते हैं Jinnah के दूसरे चेले एम मोहम्मद इस्माइल की। केरल मुस्लिम लीग का यह नेता भी चालाकी में किसी से कम नहीं था। संविधान सभा का सदस्य बनने के बाद उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ अट्ठावन तक ये राज्यसभा में सांसद रहा। इसके बाद ये उन्नीस सौ बासठ।
उन्नीस सौ सड़सठ और 1971 में लगातार तीन बार केरल की मंजेरी सीट से लोकसभा का चुनाव जीता। उन्नीस सौ चौवन में जब हिंदू मैरिज एक्ट पर बहस चल रही थी तब मुसलमानों के लिए भी मुस्लिम मैरिज एक्ट लाने की मांग हुई और अगर ये मांग पूरी हो जाती तो उसी समय तीन तलाक के खिलाफ कानून बन गया होता, लेकिन मुस्लिम तुष्टिकरण की वजह से नेहरू ने ऐसा नहीं होने दिया। हिंदू मैरिज एक्ट पर बहस के दौरान मुस्लिम लीग के सांसद एम मोहम्मद इस्माइल ने 11 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को राज्यसभा में जो कहा था उसे आपको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि आज भी ये सोच कई कट्टरपंथियों के दिमाग में है। उन्होंने कहा था कि नेहरू सरकार ने देश के मुस्लिम समुदाय की भावनाओं का आदर किया और उन्हें इस विवाह अधिनियम से बाहर रखा। हमारा मुसलमानों का अपना खुद का एक कानून है जो हमारे मजहब के आधार पर बना है। ये कानून हमारे धर्म का अटूट हिस्सा है और हम इसे अपनी जिंदगी में सबसे पवित्र और सबसे अनमोल मानते हैं। सोचिए, जिस मुस्लिम लीग के नेता आज़ाद भारत में मुसलमानों के लिए अलग से रिजर्व सीटें और शरिया कानून की मांग कर रहे थे, आज उसी मुस्लिम लीग के साथ कांग्रेस गठबंधन में है। केरल की मुस्लिम लीग आज भले ही खुद को Jinnah की मुस्लिम लीग से अलग बताती हो, लेकिन Jinnah की तरह ही उसका भी पूरा इतिहास मौका परस्ती का रहा है। कौन सी पार्टी मुसलमानों को ज्यादा से ज्यादा फायदा देगी, यही सोचकर केरल की मुस्लिम लीग कभी कांग्रेस तो कभी कम्युनिस्ट पार्टी का दामन थामती रही है। उन्नीस सौ सत्तावन में केरल में मुस्लिम लीग ने नंबूदरीपाद की वामपंथी सरकार का साथ दिया। यहां तक कि मुस्लिम लीग के दबाव में मुख्यमंत्री नंबूदरीपाद ने मुसलमानों के लिए ओबीसी कोटे में दस फीसदी आरक्षण लागू किया। लेकिन जब नंबूदरीपाद की सरकार कमजोर पड़ने लगी तो उन्नीस सौ उनसाठ में केरल की मुस्लिम लीग ने कांग्रेस से हाथ मिला लिया। सोचिए, इस देश के सारे लिबरल चाचा नेहरू को धर्मनिरपेक्षता का मसीहा मानते हैं, क्योंकि नेहरू जिंदगी भर जनसंघ और आरएसएस को गाली बकते रहे। लेकिन ये लिबरल कभी ये नहीं बताते कि नेहरू ने 1960 में मुस्लिम लीग के साथ बाकायदा सत्ता में हिस्सेदारी की थी। इसी साल हुए चुनावों में केरल में कांग्रेस की जीत हुई और इसके बाद केरल मुस्लिम लीग के नेता और कभी Jinnah के करीबी रहे के एम सेठी को केरल विधानसभा का अध्यक्ष बनाया गया। सोचिए, जिस पार्टी ने तेरह साल पहले देश के टुकड़े किए थे, उसका एक नेता एक राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष बनकर आसंदी पर बैठा हुआ था। केरल में मुस्लिम लीग का खेल आगे भी चलता रहा। उन्नीस सौ सड़सठ के चुनावों में इसने कम्युनिस्ट पार्टी से हाथ मिला लिया और नतीजा ये एक बार फिर सत्ता में जाकर बैठ गई। मुस्लिम लीग के दबाव में सीएम नंबूदरीपाद को उन्नीस में मुस्लिम बहुल मल्लपुरम को अलग जिला घोषित करना पड़ा, लेकिन अपना काम निकालते ही उन्नीस सौ उनहत्तर में मुस्लिम लीग ने नंबूदरी पाद की कम्युनिस्ट सरकार से समर्थन वापस ले लिया और एक बार फिर कांग्रेस का दामन थाम लिया। 1977 में तो केरल विधानसभा चुनावों में मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने बाकायदा गठबंधन करके चुनाव लड़ा और सत्ता हासिल की। यहां तक कि उन्नीस सौ उन्यासी में मुस्लिम लीग के नेता सी एच मोहम्मद कोया केरल के मुख्यमंत्री तक बन गए और ये सब हुआ कांग्रेस के समर्थन की बदौलत। सोचिए, Jinnah की मुस्लिम लीग का एक नेता इस देश के एक राज्य का मुख्यमंत्री भी रह चुका है, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के बाद भी मोहम्मद कोया की सोच में कोई बदलाव नहीं हुआ। वो मुस्लिम कट्टरपंथी सोच का बचाव करते रहे और उसका सबूत मिलता है उनके एक इंटरव्यू में। 30 नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी को मोहम्मद कोया ने इंडिया टुडे मैगजीन को दिए इंटरव्यू में कहा था कि अल्पसंख्यकों के सांप्रदायिक संगठन और बहुसंख्यकों के सांप्रदायिक संगठन अलग-अलग होते हैं। हम अल्पसंख्यक अपनी सुरक्षा और अधिकारों की रक्षा के लिए एकजुट होते हैं, लेकिन बहुसंख्यक तो कहीं भी अधिकार जमा सकते हैं, उन्हें सांप्रदायिक संगठनों की जरूरत ही क्या है। यानी मोहम्मद कोया साहब का यह कहना था कि मुसलमानों को तो सांप्रदायिक संगठन की जरूरत है, लेकिन हिंदुओं को किसी भी सांप्रदायिक संगठन की जरूरत ही क्या है। क्या आपको कोया की यह सोच Jinnah की याद नहीं दिलाती? सोचिए, आज ऐसी सोच वाले नेताओं की पार्टी के साथ कांग्रेस गठबंधन करके भी खुद को धर्मनिरपेक्ष बताती है। और यह गठबंधन एक दो साल पुराना नहीं है, बल्कि ये नापाक रिश्ता पिछले 60 सालों से चला आ रहा है। ये सिर्फ केरल में ही मिलकर सरकार नहीं चलाते हैं, बल्कि मनमोहन सिंह की केंद्र सरकार में भी मुस्लिम लीग शामिल थी। इसलिए अगली बार जब कांग्रेस का कोई नेता किसी को सांप्रदायिक कहे तो आप उससे जरूर पूछिएगा कि Jinnah की पार्टी से उनका क्या रिश्ता है। फिलहाल खरी बात प्रखर के साथ में इतना ही। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे फेसबुक पेज प्रखर श्री 78 को लाइक कर सकते हैं और अगर ट्विटर पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा ट्विटर हैंडल है प्रखर श्री 78। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।